तो स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो West Central Railway, जिसे हम RRC WCR भी कहते हैं, इसमें अभी तक आठ मेरिट लिस्ट आ चुकी है। अभी रिसेंटली आपने देखा रहा होगा तेईस मार्च को जो फिटर ट्रेड थे उनकी दस्तावेजों की मतलब जो सत्यापन होना था उसकी सूची जारी की गई थी। तो अभी इसमें फिर से एक और अप्रेंटिसशिप के लिए जो मेरिट लिस्ट है वो इलेक्ट्रीशियन और कोपा ट्रेड की आ चुकी है। ये आप डब्ल्यू सी आर अगर यहाँ पे आप समझ पा रहे होंगे कि क्या है, Jabalpur, Bhopal और कोटा डिवीज़न जो था उसके लिए था, जिसमें से Bhopal डिवीज़न का अभी तक मेरिट लिस्ट नहीं आया, Jabalpur एंड कोटा का जारी हुआ है। तो Jabalpur का ही ये है, इसको देख लेते हैं कैसे आपको कॉल लेटर डाउनलोड करना है और कब जाना है, वो सारी डिटेल इसमें देखेंगे। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हैं हमें, tech study ITI आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे ये चैनल मिल जाएगा, वहाँ पे भी हम आपको सारी अपडेट pdf और सब शेयर करते रहते हैं। देख लेते हैं इसको डाउनलोड करके। यहाँ पे डाउनलोड हो गया है, पच्चीस मार्च दो हज़ार बाईस को ये जारी किया गया है। इलेक्ट्रीशियन एंड कोपा यानी computer operator cum programming assistant trade के उम्मीदवारों के दस्तावेजों की जांच, जिसे हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहते हैं, नाइन नंबर। इससे पहले आठ लिस्ट आ चुकी है। इसमें देख लेते हैं शॉर्ट लिस्टेड जो भी कैंडिडेट हैं, अगर आपका इसमें नाम है तो आपको पहले तो एक कॉल लेटर डाउनलोड करना है, कैसे करना वो भी हम लोग देखेंगे आगे। आपको दस बजे पहुंच जाना है कहाँ पे, रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ कार्यालय, पश्चिम मध्य रेलवे, Jabalpur. ठीक है, जैसे ही Bhopal या और डिवीज़न का आता है हम आपको ज़रूर बताएंगे, उसके लिए आप चैनल पे बने रहेंगे तो आपको उसकी भी अपडेट मिल जाएगी। यहाँ पे नीचे आप आएंगे, देखेंगे सबसे पहले जो है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का दिया गया है, डीबी का अपडेट देखेंगे क्या है, एक अप्रैल है। तो एक अप्रैल को आप सभी को पहुँच जाना है जिनका भी यहाँ पे नाम है, अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए कॉल लेटर के साथ। एक के बाद आप डायरेक्ट देखेंगे तो एक के बाद जो दूसरा है कैंडिडेट वेरिफिकेशन वो है चार तारीख को, दो एंड तीन को नहीं है क्योंकि दो को सैटरडे संडे में भी उसके लिए ऑफ रखा गया है। इसके साथ साथ आप देखेंगे इसके बाद चार तारीख के बाद जो है इलेक्ट्रीशियन का अगला पाँच तारीख को है। देन फिर इसके बाद अगर आप कोपा ट्रेड से हैं, इलेक्ट्रीशियन का छः को भी है एंड कोपा का छः से स्टार्ट है, छः सात आप देख पाएंगे, छः और सात दो दिन कोपा का है। तो कोपा के टोटल दो सौ चौंतीस कैंडिडेट्स हैं। और इलेक्ट्रीशियन के अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इलेक्ट्रीशियन को आपको पाँच सौ एक कैंडिडेट देखने को मिल रहे हैं टोटल जो शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं। तो यहाँ पे अगर आप भी शॉर्ट लिस्ट हुए ज़रूर आप जाइएगा डीवी करवाने। साथ ही साथ आपको अपना एक डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाना उसके बाद हम बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या ले जाना है। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पे आपको ऑलरेडी सूचना भेजी जा चुकी कि आपका हुआ है। ठीक है, बुलावा पत्र आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करना उसकी भी हम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आएंगे तो यहाँ मिलेगा, देखिए download e call letter for document verification against notification number two upon two thousand twenty one. यहाँ पे जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। इसी पेज पे आपको क्या करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। देन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है अपनी डेट ऑफ बर्थ, और वो सेलेक्ट करने के बाद ये कैप्चा कोड सेवेंटी सिक्स माइनस टेन जितना होगा ठीक है, सिक्सटी सिक्स इस तरह से एंटर करने के बाद आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ई कॉल लेटर है डाउनलोड हो जाएगा और ई कॉल लेटर में ही लिखा रहेगा आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। आईटीआई की कंसोलिडेटेड मार्कशीट, सर्टिफिकेट, टेंथ की मार्कशीट, आधार कार्ड, ठीक है, इसका जो एप्लीकेशन उसका प्रिंट आउट, अप्रेंटिसशिप इंडिया पे जो आपने रजिस्ट्रेशन किया प्रोफाइल का प्रिंट आउट, पैन कार्ड, ठीक है, बैंक पासबुक की कॉपी भी ज़रूर ले जाइए, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ ले जाइए। इसके बाद अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट ले जाइए, एक मेडिकल सर्टिफिकेट भी बनवा के आप ले जा सकते हैं। साथ में पुलिस वेरिफिकेशन के लिए भी आप अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि ज्वाइनिंग के टाइम पे देनी पड़ती हैं सारी चीज़ें। बाकी अगर आपके मार्कशीट में टेंथ की मार्कशीट और आईटीआई की मार्कशीट में अगर कोई नेम में डिफरेंस है थोड़ा बहुत, जैसे मम्मी के नाम में कई बार सरनेम नहीं रहता, आप में ऐड हो गया हो, तो उसका एक एफिडेविट बनवा लीजिए। टेंथ वाले में जो है वही ओरिजिनल माना जाता है, तो उसमें एक एफिडेविट बनता है, उसको आप ज़रूर बनवा के ले जाइएगा, जिससे कि आपको वहाँ ज्वाइनिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये एक जानकारी आपको देनी थी, उम्मीद करते हैं पसंद आई होगी। आईटीआई से जुड़ी हर तरह की अपडेट, साथ ही साथ अप्रेंटिसशिप आईटीआई की कहीं भी आती है उसका फॉर्म कैसे भरना है, कोई वैकेंसी आए आईटीआई के लिए, साथ ही साथ आईटीआई की मोस्ट इंपॉर्टेंट हर ट्रेड की स्टडी आपको इस चैनल पे रेगुलर बेसिस पे मिलती रहेगी। उसके लिए चैनल को बस आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में वीडियो को लाइक करते रहना, जिससे हमें भी लगे आप अटेंडेंस लगाते रहते हैं अपने चैनल पे। Thank you very much, मिलते हैं अगले वीडियो में।